तो नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है नमन, आप देख रहे हैं AndrowIDE। यहाँ पे आज हमारे पास है ये CMF by Nothing के तीन प्रोडक्ट्स। यहाँ पे इनका एक 65 वॉट का मल्टी पोर्ट GaN adapter भी है और एक ये buds pro लॉन्च किया है बजट वाला, लाइक तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये वाला, और ये एक watch pro लॉन्च की है। तो सभी प्रोडक्ट्स का मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा वो मैं आज आपको बताऊंगा। ये प्रोडक्ट्स काफ़ी पहले आए थे मेरे पास, यानी सेल के आसपास आए थे, तब से इनको मैं टेस्ट कर रहा था और अभी आज की वीडियो में मैं अपना एक्सपीरियंस और मेरी जो फाइंडिंग रही है वो शेयर करूँगा। सबसे पहले 65 वॉट GaN adapter की बात करेंगे, उसके बाद हम buds pro देखेंगे, उसके बाद watch pro देखेंगे। Watch pro में थोड़ा सा मेरे को इशू समझ में आया था, उसकी बात भी करेंगे। और उसके पहले बताना चाहूँगा इसकी पैकेजिंग काफ़ी यूनिक और काफ़ी अलग थी और अनबॉक्स करने में भी काफ़ी अच्छा लगा। और इनफैक्ट इसको अनबॉक्स करने के बाद भी ना इसे पैक करने में काफ़ी सही रहता है, मतलब डिब्बा जो है इसका ये फिक्स हो जाता है इसमें एकदम से, मस्त है। मतलब पैकेजिंग एकदम यूनिक, एकदम अलग लगी। बट डेफिनेटली प्रोडक्ट्स को आप पैकेजिंग के लिए नहीं खरीदते हैं, एक्सपीरियंस के लिए खरीदते हैं। तो सबसे पहले हमने 65 वॉट GaN adapter को अनबॉक्स किया। ये प्रोडक्ट मेरे को अच्छा लगा। अब ये वाला प्रोडक्ट तीन हज़ार रुपये का लॉन्च किया गया है और ये प्रोडक्ट आपके लिए तब ज़्यादा यूजफुल हो सकता है जब आपका सैमसंग, एप्पल, गूगल, नथिंग या फिर इवन मोटो के फोन्स होंगे, तब भी ये यूजफुल हो सकता है आपके लिए। वैसे मोटो तो अडाप्टर देता है बट बाकी ब्रांड्स जो हैं वो अडाप्टर नहीं देती हैं, तो उनके लिए डेफिनेटली बहुत यूजफुल हो सकता है। पहली बात, ये दो कलर्स में अवेलेबल रहेगा। ये वाला जो कलर है काफी फंकी सा लग रहा है, ग्रे वाला आप देख सकते हैं मे बी अगर आप नॉर्मल कलर देखना चाहते हैं तो। अब ये GaN adapter है तो काफी लाइट वेट है, कॉम्पैक्ट है, एफिशिएंट माने जाते हैं, ये हीट भी कम होते हैं, कॉम्पैक्ट है तो जगह भी कम लेंगे। अब ये adapter P D, P P S, quick charge ऐसे बहुत सारे प्रोटोकॉल्स को सपोर्ट करता है, इसलिए कह रहा हूँ सैमसंग, पिक्सल, आईफोन सब में अच्छे से काम कर जाता है। टोटल तीन पोर्ट्स हैं, तीन चीजें आप एक साथ चार्ज कर सकते हैं। हालांकि जितने ज्यादा पोर्ट्स आप यूज करेंगे एक साथ डिफरेंट आउटपुट आपको देखने को मिलेगा। एक यूएसबी ए पोर्ट है, उसके अलावा दो यूएसबी सी पोर्ट है और जो सी वन पोर्ट है ये 65 वॉट मैक्स आउटपुट दे सकता है। अब इसके साथ मैंने अपने iphone 15 का टेस्ट किया और वो एक घंटे पैंतालीस मिनट में फुल चार्ज हो गया। इतना ही समय iphone 15 बाकी पीडी अडाप्टर के साथ चार्ज होने में भी लेता है। अच्छा, अब जैसे मेरे पास दो सैमसंग के फोन थे, एक एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा और एक S twenty one F E. Ultra forty five watt की चार्जिंग सपोर्ट करता है और एफ ई ट्वेंटी फाइव what की। अब इस केस में यूएसबी सी वन जो है इसमें आप अल्ट्रा कनेक्ट करेंगे तब उसको फोर्टी फाइव what का आउटपुट मिलेगा और सी टू में एस ट्वेंटी वन एफ ई को कनेक्ट किया तब वो ट्वेंटी what का आउटपुट लेगा। अच्छा, एक बात और कहना चाहूंगा, इसी प्राइस रेंज में स्टफ कूल, Amazon बेसिक्स और भी बहुत सारी ब्रांड्स के आपको सिमिलर टाइप के GaN अडॉप्टर्स देखने को मिल जाएंगे। तो इसको रखते हैं साइड में। अब हम बात करते हैं buds pro की। अच्छा, CMF का फुल फॉर्म संभवतः आपको नहीं याद होगा, तो कलर मटेरियल फिनिश इसका फुल फॉर्म है और ये है इनका लोगो ऐसे अलग सा। अब इसको अनबॉक्स किया था तो जाहिर सी बात है यहाँ पे बड्स मिल जाएंगे, कुछ ईयर टिप्स मिल जाएंगी, केबल मिल जाती है। तो इसका डिजाइन भी काफी यूनिक सा है, थोड़ा अलग है जो कि नथिंग करता है अपने प्रोडक्ट्स के साथ। हालांकि CMF brand के जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो नथिंग के जो ट्रांसपेरेंट वाला डिजाइन है ना उसको फॉलो नहीं करते। ये कुछ इस तरह से ओपन होते हैं। जो बड्स का डिजाइन है काफी लाइट वेट है, यहाँ पे मैट एंड ग्लॉसी फिनिश का मिक्सचर किया गया है और एक ही पेयरिंग बटन भी दी गई है इसके अंदर। अब इसका प्राइस चौंतीस सौ निन्यानवे रुपए रखा था। अब इसकी अच्छी और बुरी बातों की बात करूं तो मुझे इसमें क्या अच्छा लगा, साउंड क्वालिटी मेरे को इसकी काफी सही लगी, मतलब इस प्राइस पे थोड़ा सा बैलेंस साइड पे लगी। प्लस नथिंग जिस बात के लिए नहीं जाना जाता, लाइक बेस को थोड़ा सा वो नॉर्मल रखते हैं, इसमें थोड़ा सा बेस भर के दिया है, तो बेस क्वालिटी अच्छी है, मिड्स भी ठीक लगे इसके और ट्रेबल भी अच्छा है। तभी कह रहा हूँ साउंड क्वालिटी काफ़ी बैलेंस्ड लगी मुझे इसकी और लाउड भी है, बहुत ज़्यादा कंट्रोल्ड वॉल्यूम नहीं है इसके अंदर, तो आपको हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे में भी थोड़ा ज़्यादा भी लग सकती है। बड्स काफ़ी लाइट वेट हैं, पहनने में बिल्कुल दिक्कत नहीं होती। सिलिकॉन की ईयर टिप्स हैं तो वहाँ पे भी कोई समस्या नहीं है। फोर्टी फाइव डीबी के एनसी मिल जाता है, ये भी मतलब इस प्राइस हिसाब से देखता हूँ तो अच्छा काम कर रहा है। और नॉइस कैंसिलेशन को आप कंट्रोल कर सकते हैं, नथिंग एक्स जो एप्लीकेशन है उसके थ्रू इसमें आपको जो जो चेंजेस करने हैं वो कर सकते हैं। इनफैक्ट इक्वलाइजर का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो आप साउंड सिग्नेचर को भी चेंज कर सकते हैं, थोड़ा ट्वीक कर सकते हैं। मैंने वैसे बैलेंस पे रख के ही मोस्टली ऑडियो सुना और मेरे को अच्छा एक्सपीरियंस मिला। हाँ, अभी भी कहूँगा अगर आप ओप्पो, वन प्लस या फिर रियलमी के ईयरफोन्स ट्राई करेंगे इस प्राइस रेंज के, उनका साउंड सिग्नेचर या साउंड क्वालिटी आपको मे भी ज़्यादा पसंद आ सकती है।
और कॉलिंग के लिए इसमें सिक्स माइक सेटअप मिल जाता है, इंडोर आउटडोर सब जगह टेस्ट किया है इसको और कॉलिंग क्वालिटी मेरे को ठीक लगी, सामने वाले को अच्छे से आवाज़ सुनाई दे जाती है।
एक और चीज़ अच्छी लगी इसमें, बैटरी बैकअप काफ़ी बढ़िया ऑफर कर रहा है। फोर सिक्सटी एम एच की बैटरी लगाई गई है केस में और फिफ्टी फाइव एम एच की बैटरी है बड्स में। ए एन सी ऑफ करके बड्स ओनली आपको ग्यारह घंटे का बैकअप दे सकते हैं और केस के साथ थर्टी नाइन आवर्स का। हाँ, ए एन सी या फिर ट्रांसपेरेंसी मोड ऑन करके सुनेंगे तब वहाँ पे छः से साढ़े छः घंटे का बैटरी बैकअप आपको मिल सकता है। हालांकि मेरे यूज केस में पाँच घंटे से साढ़े पाँच घंटे के अराउंड ही रहा। बाकी ये फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करते हैं। ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री का सपोर्ट मिलता है इसमें, साथ में गूगल फास्ट पेयर का सपोर्ट भी दिया गया है, अच्छी बात है। बट यहाँ पे मल्टी पॉइंट कनेक्टिविटी यानी कि डुअल डिवाइस पेयरिंग का सपोर्ट इसमें नहीं मिलता। बाकी टच कंट्रोल्स मिल जाते हैं जो कि अगेन आप नथिंग एक्स एप्लीकेशन से जाके कस्टमाइज कर सकते हैं, वॉल्यूम कंट्रोल भी कर सकते हैं और गेमर्स के लिए लो लेटेंसी मोड भी दिया गया है। और बड्स को I P fifty four की रेटिंग भी मिलती है। कुल मिला के नथिंग की साइड से देखता हूँ तो ये एक बढ़िया मतलब डिसेंट पैकेज लगा मुझे tws का। अब अगर इसको साइड में रखते हैं और हम बात करते हैं watch pro की। अब इसको भी अनबॉक्स किया था तो यहाँ पे वॉच अलग मिली थी, स्ट्रैप्स अलग मिले थे। स्ट्रैप्स की क्वालिटी बहुत अच्छी है, बहुत सॉफ्ट स्ट्रैप्स हैं। इसका भी ऑरेंज कलर आपको मिल जाएगा, बट मेरे को ये ग्रे वाला काफ़ी सही लगा। मेटेलिक वॉच है, काफ़ी प्रीमियम लगती है, काफ़ी नीट एंड क्लीन डिजाइन लगा मुझे इसका। लाइक अलग अलग बहुत सी ब्रांड्स की हमने स्मार्ट वॉचेस या स्मार्ट बैंड हमने ट्राई किए हैं इस बजट के, बट इसकी फिनिश काफ़ी अच्छी लगी, डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी। बेजल्स हैं इसमें थोड़ा सा ज़्यादा, बट थोड़ा सिमेट्रिकल बेजल्स हैं। और ये सिंगल बटन मिल जाती है, स्पीकर मिल जाते हैं, माइक मिल जाता है, ब्लूटूथ कॉलिंग में माइक्रोफोन और स्पीकर की क्वालिटी भी अच्छी लगी। बाकी S P O two, heart rate, ये सारे सेंसर्स मिल जाते हैं। बाकी जो स्मार्ट वॉचेस में आप फीचर यूज करते हैं ना इस बजट के, बोट, फायर बोल्ट, नॉइज, ये जितने ब्रांड्स हैं सारे फीचर्स इसमें मिलते हैं। सिमिलर से सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस मिलेगा इसमें भी, लाइक नोटिफिकेशन आप चेक कर सकते हैं, कॉल आएगी तो मतलब पिक कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, डायल कर सकते हैं। हाँ, इसमें डिस्प्ले जो है वो फिफ्टी नाइन एफ पी एस पे रिफ्रेश होती है, तो थोड़ा सा स्मूथ एक्सपीरियंस मिलता है यहाँ पे। और इसमें एक्टिविटी ट्रैकिंग के लिए जी पी एस लगाया गया है, यानी कि आप आउटडोर रन या फिर वॉक को ट्रैक कर सकते हैं। बट ये चीज मेरे लिए बहुत कम काम की है। लाइक इंडोर छोड़िए, आउटडोर में भी कई बार जाते हैं ना तो जीपीएस में बस ये लोकेटिंग लोकेटिंग दिखाता रहता है और बहुत देर बाद जाके कहीं जीपीएस को लोकेट कर पाता है। तो ये चीज मेरे को थोड़ा कम अच्छी लगी। यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट्स भी आए हैं, आई थिंक एक या दो अपडेट आ चुका है इसमें।
बट ये चीज़ अभी एकदम से फिक्स नहीं करी गई है। लाइक अगर मैं आउटडोर गया हूँ वॉकिंग करने या रन करने, मेरे को ट्रैक करना है, तो मैं बहुत देर पहले इसको लगा के वेट करूँ कि भाई लोकेट कर ले जीपीएस, उसके बाद मैं काम करूँ, तो मतलब मज़ा नहीं आया। हालांकि वॉच बहुत लाइट वेट है, पहनने में भाई बहुत सही, बहुत कंफर्टेबल है और 600 निट्स की ब्राइटनेस है, तो आउटडोर्स में भी एकदम विजिबिलिटी का कोई इशू नहीं है। और एक बात बहुत अच्छी लगी, यहाँ पे नथिंग ने इसको अपने हिसाब से लाइक थीम किया है वॉच फेसेस को और पूरे यूआई को। हाँ, जैसे मैंने आपको बताया फायरबोल्ट, बोट या फिर नॉइस की आपने अगर स्मार्ट वॉच यूज़ करी होगी तो आपको बहुत सिमिलर सा यूआई देखने को मिलेगा इसमें। बट जो यूआई में कलर्स हैं, वॉच फेसेस हैं, वो नथिंग ने अपने कस्टमाइज किए हुए हैं। बाकी ये CMF वॉच एप्लीकेशन से कनेक्ट होते हैं। वॉच का इंटरफेस भी बहुत अच्छा लगा, नीट एंड क्लीन है, अलग अलग ऑप्शन आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। ब्रांड का क्लेम है इसमें थर्टीन डेज का बैकअप मिल सकता है, अगर आप कॉलिंग नहीं करेंगे तो कॉलिंग के साथ बैटरी बैकअप कम हो जाएगा। बाकी heart rate, S P O two monitor ये सब कर सकते हैं, बट इन सब चीज़ों के लिए मेडिकल ग्रेड इक्विपमेंट यूज़ करिए, ज़्यादा एक्यूरेट रिजल्ट मिल जाते हैं। हाँ, इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट भी दिया गया है। बाकी म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं, साथ में एज अ कैमरा शटर भी इसको यूज़ कर सकते हैं जिस डिवाइस के साथ ये पेयर्ड रहेगी। अब इसके दो अलग वेरिएंट हैं, एक साढ़े चार हज़ार का है, एक चार हज़ार रुपये की है। तो चार हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पे लगभग ऐसी स्मार्ट वॉचेस अलग अलग ब्रांड्स की भी मिल जाती हैं। बट इसमें स्पेशल क्या मिलता है, लाइक जीपीएस मिल जाता है, जो कि अभी एटलीस्ट उतने अच्छे से काम नहीं कर रहा मेरे लिए। बाकी नथिंग थीम्ड जो वॉच फेसेस हैं वो मुझे बहुत अच्छे लगे। बाकी इसकी डिजाइन एंड बिल्ड भी मुझे बहुत कमाल की लगी, ऐसे ना थोड़ा प्रीमियम प्रीमियम सी फील होती है ये। तो अब अगर मैं ओवरऑल इनको समराइज करता हूँ, ये तीनों ही प्रोडक्ट्स जो हैं, तो जिस प्राइस पे ये प्रोडक्ट्स लॉन्च किए गए हैं, ऐसा नहीं है कि इनके कंपटीशन में दूसरे प्रोडक्ट्स अवेलेबल नहीं हैं, ऑलमोस्ट ऐसे टाइप के प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। बट जैसे ये buds pro हैं, इनका डिजाइन थोड़ा सा यूनिक है, साउंड सिग्नेचर थोड़ा बैलेंस्ड है, अच्छे एनसी और बढ़िया बैटरी लाइफ है इसमें। और इस 65 वॉट GaN adapter भी आप कंसिडर कर सकते हैं अगर आप एप्पल, सैमसंग, पिक्सल के फोन्स यूज कर रहे हैं तो। और ये watch pro नॉर्मल जो वॉचेस मिलती हैं इस प्राइस कैटेगरी में बाकी ब्रांड्स की तरफ से कुछ वैसी ही है, कुछ बहुत यूनिक सॉफ्टवेयर फीचर्स नहीं ऑफर करता ये, बस जीपीएस और थोड़ा सा यूनिक डिजाइन ऑफर करता है। तो अभी ये प्रोडक्ट्स लॉन्च किए गए हैं, बट आने वाले टाइम में मे बी नथिंग थोड़ा और बजट फोकस्ड प्रोडक्ट्स लॉन्च करे इस ब्रांड के अंदर। बाकी ये प्रोडक्ट्स आपको कैसे लगे, मतलब देख के समझ के, वो आप बता सकते हैं कमेंट्स में। बाकी वीडियो यदि आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलेगा, और हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। नमस्कार।